नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और आप सभी को पता है कि जब से kurukshetra university ने ऑफलाइन एग्जाम करवाने का नोटिफिकेशन डाला है तो जगह जगह प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। और इसी को लेकर सबसे पहले एनएसयूआई आपके लिए खड़ी हुई थी और उसके बाद जो इनसो पार्टी है उन्होंने भी आपका समर्थन किया है आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाने को लेकर। जो इनसो के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं दिग्विजय सिंह चौटाला जी, उन्होंने पत्र लिखा है जो हरियाणा के शिक्षा मंत्री हैं उनको कि जो स्टूडेंट हैं उनके ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाए जाएं। उन्होंने आज लेटर लिख दिया है, मैं आपको लेटर दिखा देता हूं, इसमें उन्होंने क्या-क्या मांगे रखी हैं स्टूडेंट के लिए। तो एक बार सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और हमारा जो टेलीग्राम का चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको अपडेट किया जाता है। तो मैं आपको ये लेटर दिखा देता हूँ जो कि आज दिग्विजय सिंह चौटाला ने आपके जो शिक्षा मंत्री हैं उनको भेज दिया है और जगह-जगह जो है प्रोटेस्ट किया जा रहा है, चाहे वो करनाल का कॉलेज हो, ठीक है, यमुनानगर में भी, और कल भी पेवा में भी प्रोटेस्ट किया जाएगा। और आप सभी को पता है एनएसयूआई 15 तारीख को मंडे को प्रोटेस्ट करेगी kurukshetra university के थर्ड गेट पर। तो सभी स्टूडेंट जो इच्छुक हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम हो तो वो ज़रूर पहुंचे। तो दोस्तों ये वो लेटर है जो कि दिग्विजय सिंह चौटाला इनसो के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इन्होंने आज आपके जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं हरियाणा के उनको लिखा है। आज की डेट मेंशन है और यहाँ पे सब्जेक्ट देख लीजिए जो कि आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाने को लेकर इन्होंने लेटर लिखा है। इसमें उन्होंने यही बातें मेंशन की है कि जो यूनिवर्सिटी है kurukshetra university Haryana की और इसके अंडर जो कॉलेज आते हैं वो ऑफलाइन एग्ज़ाम करवाने के लिए बोल रही है, लेकिन जो स्टूडेंट है वो काफ़ी दिनों से, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ब्रेक हो चुका है स्टूडेंट का, लगभग 11 महीने का ब्रेक हो चुका है और एकदम से उनके ऑफलाइन एग्ज़ाम लेना, ठीक है, उनके लिए मानसिक तौर पर सही नहीं है। तो इन्होंने ये बातें मेंशन की है। तो इसी के कारण जो इनसो है वो सपोर्ट करती है कि जो स्टूडेंट है उनके ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाए जाएं। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, यहाँ पे सिग्नेचर है दिग्विजय सिंह चौटाला जी के, ठीक है। तो आज इन्होंने लेटर लिखा है, तो जो स्टूडेंट का आंदोलन है ऑनलाइन एग्ज़ाम को लेकर वो आगे बढ़ता जा रहा है और आपकी जो सपोर्ट में बाकी सभी पार्टियां भी आपके साथ खड़ी हो चुकी हैं। तो स्टूडेंट को काफ़ी पावर मिल चुकी है और सपोर्ट मिल चुका है। तो आप सभी जो स्टूडेंट है अपनी स्टडी भी करते रहिए, जो भी अपडेट आती रहेगी मैं आपको बताता रहूँगा। आपके अब सपोर्ट में सभी पार्टियां खड़ी होने लग गई हैं और सबसे पहले एनएसयूआई आपके लिए खड़ी हुई थी। तो आप इस वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि जो स्टूडेंट हैं उन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। धन्यवाद, जय हिंद।